नमस्कार सभी को। KVS ने अभी LDCE के सारे एग्ज़ाम करा लिए हैं, प्रमोशन के लिए जो एग्ज़ाम्स कराते हैं डिपार्टमेंटल। तो मेरे पास ये TGT का क्वेश्चन पेपर है। मैंने इंग्लिश का पोर्शन सॉल्व करके आ, उसके सारे आंसर्स जो भी थे वो चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। अब ये जो आज पार्ट सॉल्व करेंगे विद एक्सप्लेनेशन, वो है आपका पेडागॉजी। अब पेडागॉजी भी अगर हम बात करें तो इसमें आ, तीन सेक्शन आए हैं। पहला, जैसा कि आप लोग आ, देख सकते हो, पहला है Understanding the Learner, कि लर्नर जो आ, बच्चा है, जो स्टूडेंट है, जो सीख रहा है, जिसे हम लोग सिखाएंगे, उसकी समझ होनी चाहिए टीचर को। तो वो कैसे कैसे वेरिएशंस होते हैं, किन किन एक्सपीरियंसेस को वो लोग आ, होकर जाते हैं, कैसी चीज़ें फील करते हैं, किस तरीके से सीखते हैं, तो ये पार्ट है। इसमें से दस क्वेश्चंस आए हैं जो Understanding the Learner पे हैं। फिर हम बात करेंगे आगे, आ, ये जो है टेन क्वेश्चंस हो गए। फिर यहाँ से ये है आपका लिखा है यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग, कि टीचिंग लर्निंग जो अध्यापन आप करेंगे, जो टीचिंग आप करेंगे तो उसका प्रोसेस क्या होता है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस क्या है, दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, तो उस पे बेस्ड यहाँ पे आपके फिफ्टीन क्वेश्चंस हैं। कितने हैं? फिफ्टीन्स। ठीक है। अगला जो है आपका पार्ट वो है यहाँ से जो है वन मिनट, ये हाँ, ये पार्ट है क्रिएटिव कंडक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट। ठीक है, ये है creative conductive learning environment means एक अच्छे, एक क्रिएटिव और वो भी कंडक्टिव लर्निंग के लिए एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए ताकि बच्चे अच्छा आ, सीख सके, उनका बेटरमेंट हो सके। उससे भी कितने क्वेश्चंस हैं? पंद्रह। तो मैंने ये इसलिए बताया कि इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम दस क्वेश्चंस करेंगे जो कि हमारे Understanding the Learner पे हैं। बाकी के जो फिफ्टीन फिफ्टीन हैं उनको भी बाद में करेंगे। मतलब मेरा सीधा सा है कि मेरा ये जो वीडियो है पेडागॉजी को जो मैं कवर करूँगा वो तीन पार्ट में कवर करूँगा। पहले में टेन क्वेश्चंस रहेंगे, दूसरा वीडियो बनेगा उसमें फिफ्टीन क्वेश्चंस रहेंगे, फिर तीसरा बनेगा उसमें भी फिफ्टीन रहेंगे। पर्पज सिर्फ यही है कि मैं अच्छे से चीज़ों को समझाने की कोशिश करूँगा, क्योंकि अगर मैं फोर्टी क्वेश्चंस अभी सॉल्व करूँ उनको बताऊँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, उसको हमें भी अपलोड करने में थोड़ी दिक्कत होगी, आप लोगों को देखने में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि लंबे वीडियोस ज़्यादातर लोग देखते नहीं हैं, उनको ऐसे ही स्किप कर देते हैं, कितना लंबा कौन देखेगा। तो मैं ये नहीं चाहता हूँ आप लोग देखें और काम की चीज़ें हैं। और मैं यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अ, मैंने बहुत पहले अ, एक दो साल पहले वीडियोस बनाए थे पेडागॉजी से रिलेटेड। हाँ कि उसमें मैंने टाइटल सीटेट डाला था क्योंकि आ, वो जो है पेडागॉजी सीटेट के लिए मैंने सॉल्व करी थी। लेकिन इस पेपर को देखने के बाद आप लोगों को मैं ये कहूँगा कि आप लोग वो सीटेट के वीडियोस ज़रूर देखें, क्योंकि जो सीटेट के वीडियोस मैंने बनाए हैं सारा कुछ मटेरियल, सारा कुछ कंटेंट वही सब पूछा गया है इसमें KVS में। तो उसमें भी मैंने आ, अच्छे से समझाया है कि कैसे हम पेपर को करेंगे, कौन-कौन सी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, आ, क्या आप अपने ध्यान में दो तीन चीज़ों को रखेंगे तब हम आ, जो सबसे सही ऑप्शन होगा उसको हम टिक कर पाएंगे। जैसा कि अभी जब पेपर ये हो चुका उसके बाद जब ये आंसर की आई थी इसकी, तो बहुत सारे ग्रुप्स में और सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे लोग बातें कर रहे थे कि KVS वालों के तो आंसर उनके अलग ही होते हैं, मतलब स्पेशली वो पेडागॉजी की बात कर रहे हैं कि उनके तो आंसर अलग होते हैं, वही समझ सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, एक्चुअली ये वही लोग बोलते हैं जिनको पेडागॉजी की समझ नहीं है। मैंने एक एक चीज़ पॉइंट आउट करी है, मैंने बताए हैं अपने वीडियोस में, मैंने जितने भी पेडागॉजी के मेरे वीडियोस चैनल पे पड़े हैं कि भाई आप गलत समझते हो कि KVS अपने हिसाब से ऑप्शन रख रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, वो आपकी समझ है, क्योंकि आपकी समझ ही नहीं है पेडागॉजी की। पेडागॉजी होती क्या है, पेडागॉजी में जैसा कि हम बताते हैं चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की बात करते हैं, हम बच्चों को प्राथमिकता देते हैं, बच्चों को ध्यान में रखकर सिद्धांत बनाए गए हैं। तो हमें जब हम बुक्स पढ़ेंगे अच्छी अच्छी, मतलब अच्छी अच्छी बुक्स पढ़िए, न कि चैनल्स देखिए जो आजकल लोग बनाते हैं, मतलब अपने तरीके से कुछ भी तरीके से पढ़ाते हैं, तो वो बिल्कुल भी मत देखिए। बुक्स पढ़िए, उसमें हर एक चीज़ सिद्धांत दी है, दिए गए हैं, किस जो है एजुकेशनिस्ट ने, किस थ्योरिस्ट ने क्या बोला है, तो उनको ध्यान में रखकर अगर आप करेंगे आप कर ले जाएंगे। जैसा कि मैंने समझाया है अपने वीडियोस में कि कैसे हम पेडागॉजी को करते हैं, क्योंकि इनमें चार ऑप्शंस दिए होते हैं। चार ऑप्शंस में हमें जो मोस्ट डेमोक्रेटिक लगे, मोस्ट क्रिएटिविटी की बात जिसमें हो, जिसमें आ, बात करें हम स्टूडेंट्स के बेनिफिट की बात हो, जिसमें स्टूडेंट जो है किसी काम को करके सीखें, स्टूडेंट जो है आ, वो उनके लिए फ्री एटमॉस्फेयर हो, फ्री एनवायरनमेंट हो, जहाँ पे आ, हम अपनी चीज़ों को ना थोपें और उनसे ही काम करके हम अपने उनको सिखाने की कोशिश करें, तो ऐसे ऑप्शंस ही सही होते हैं, वही सही माने जाते हैं। अगर आपको ये समझ में आ गया है तो आप पेडागॉजी अच्छे से कर लेंगे, नहीं आया है तो अन्य लोगों के तरीके से आप भी ब्लेम दोगे कि KVS या सी टेट या CBSE वो उनके अलग ही ऑप्शंस होते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है, उनके अलग ऑप्शंस नहीं होते। दरअसल आप अभी उस लेवल पे नहीं पहुँच पाए हैं या कहीं ना कहीं आप मिसगाइड हो रहे हैं इधर उधर घूम करके। चलिए तो बात करते हैं, वैसे बहुत सारी बातें हैं कहने को, बट ज़्यादा हम टाइम वे, वेस्ट नहीं करते हैं क्योंकि मेरे वीडियो डिक टू पॉइंट होते हैं, मैं चीज़ों पे ही बात करता हूँ। लेकिन आज थोड़ा सा मैंने समझाया, वो इसलिए समझाया क्योंकि जब मैं आंसर की आई थी, हालाँकि मेरा इतना लेना देना नहीं है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ये अजीब लगा, लोग कह रहे थे उनके तो आंसर्स ही अलग होते हैं। तो भाई आपको लगता तो आप चैलेंज करिए जाके उनके आंसर्स, वो आपको प्रूफ भी देंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर। पहला क्वेश्चन है, in the context of cognitive development of a child which one of the following is an example of rudimentary concept formation the child thinks that. बड़ा ही अच्छा सा क्वेश्चन है, पियाजे की थियरी से है, ठीक है। अगर पियाजे की थियरी को समझना है, मेरा वीडियो पड़ा है, सीटेट के नाम से पड़ा होगा, उसको आप देख सकते हैं, मैंने उसको एक्सप्लेन किया है कि पियाजे ने क्या कहा था। अब इन्होंने पूछा कॉग्निटिव, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में जब बच्चे की संज्ञानात्मक विकास जो होता है, संज्ञानात्मक विकास की थियरी पियाजे की है, तो कहते हैं कि जैसे कि यहाँ पे दिया, in the context of cognitive development of a child which one of the following is an example of rudimentary concept formation. क्योंकि ये कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन ये जो है ये पियाजे का सिद्धांत है और उसमें भी ये रूडिमेंट्री होता है, प्रारंभिक इनिशियल स्टेज। इनिशियल जो स्टेज होती है बच्चे की कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन की, मतलब किसी भी चीज़ को वो अपना ज्ञान जब बनाता है, स्टार्टिंग में छोटा होता है जब, तो उस, वो कोई भी चीज़ को अपने माइंड में फ्रेम करता है, वो कौन सा कॉन्सेप्ट बनाता है, वो भी कब, रूडिमेंट्री इनिशियल स्टेज में, ठीक है। तो ये पूछा गया है तो द चाइल्ड थिंक्स दैट, तो इनमें से कौन से चारों ऑप्शन में कौन सा ऐसा है कि रूडिमेंट्री कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन को सिंबलाइज कर रहा है, वो कौन से ऑप्शन में रूडिमेंट्री कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन का जिक्र किया गया है। तो पढ़ते हैं यहाँ पे, all men are daddy, cow is a big animal with four legs and a long tail, cat and doll are different from each other, rain is a natural phenomena. तो जैसा कि हमें पता है पियाजे ने अपनी फोर स्टेजेस दी हैं, sensory motor, pre operational, operational, concrete operational और जो है आपकी पोस्ट वाली, ठीक है, कन्वेंशनल जिसको बोलते हैं। तो ये चार दी हैं। तो चार में यहाँ पे रूडिमेंट्री जो कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन होता है वो पहली अवस्था में होता है। और पहली अवस्था में क्या होता है कि बच्चा कॉमनली एक बनाता है, मतलब जैसे कि मैंने एक्सप्लेन किया था एग्जांपल देकर के, मान लो एक चिड़िया बैठी है, भले ही वो कौवा है, वो काला है, और वहीं पे अगर कोयल बैठ जाए या वैसा ही कोई और पक्षी बैठे तो वो सबको वही बोलेगा। जैसे कि मान लो बकरी है, बकरी के चार पैर हैं और वैसा ही कोई भी जानवर अगर होता है, भले ही वो कुत्ता हो, तो वो उसको भी बकरी समझेगा अगर उसको बकरी बता दिया जाता है कि बकरी है, क्योंकि वो डिफरेंस नहीं कर पाता है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाता जो रूडिमेंट्री कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन को बताता है कि ऑल मैन आर डैडी, कि उसको बता दिया गया ये डैडी हैं, जैसे मान लो उसके पापा को ही सामने है बोल दिया ये आपके डैडी हैं, तो वो जितने भी आदमियों को देखेगा वो डैडी ही बोलेगा। ये जो है रूडिमेंट्री कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन है, पियाजे की थियरी है, और पियाजे को समझना है तो मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं। वो मेरे वीडियोस आप देखिए जो सीटेट के पढ़े हैं, आपको फ़ायदा मिलेगा, आप अच्छा करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है vicarious learning takes place by. अब विकेरियस की अगर बात करें तो विकेरियस लर्निंग किसे कहते हैं? तो विकेरियस लर्निंग होती है जब हम किसी दूसरे लोगों के एक्सपीरियंस को उन एक्सपीरियंस से सीखते हैं, मतलब उनको ऑब्जर्व करके। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन हो जाएगा vicarious learning takes place by observing others, means दूसरों को ऑब्जर्व करके सीखना, उसको विकेरियस लर्निंग बोला जाता है, ठीक है। फिर है in the context of development read the following, मतलब डेवलपमेंट के परिप्रेक्ष्य में पूछा गया है कि read the following, unevenness, steadiness, uniformity, variation. चार ये ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी। इसमें पूछा गया in terms of the rate of development in various dimension of personality development does not exhibit, कि जैसा कि अब बात करें हम डेवलपमेंट की, तो जो रेट ऑफ डेवलपमेंट होता है, जब विकास की हम बात करते हैं तो विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति में समान रूप से हो। तो जैसे कि इसमें चार ऑप्शन में उन्होंने पूछा डज नॉट एग्जिबिट, विकास की प्रक्रिया में कौन से इसमें ऑप्शन है जो बिल्कुल भी एग्जिबिट नहीं करते हैं या रेट ऑफ डेवलपमेंट से वो मैच नहीं खाते हैं। तो अगर पहला ऑप्शन देखें अनइवननेस, अनइवननेस असमानता होती है और ये सही है। जैसे कि डेवलपमेंट हर बच्चे में एक जैसा नहीं हो सकता है, ठीक है। डेवलपमेंट हर बच्चे में एक जैसा नहीं हो सकता है, किसी में कम होगा, किसी में ज़्यादा होगा, किसी में बहुत ज़्यादा होगा, तो वो वेरी करता रहता है, ठीक है। तो अनइवननेस ये तो डेवलपमेंट का पार्ट है, लेकिन इन्होंने पूछा डज नॉट, तो यानी ए तो नहीं होगा, तो ए और ए आपके फर्स्ट एंड थर्ड में है। इट मीन्स फर्स्ट एंड थर्ड एलिमिनेट हो गए, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपके, अ, इसमें नहीं हो गया, बचे आपके बी एंड डी। आगे और पढ़ते हैं हम। स्टीडीनेस, स्टीडीनेस भी निरंतर, मतलब एक जैसी, स्टीडीनेस मीन्स होता है एक जैसी, यूनिफॉर्मिटी मीन्स भी होता है एक जैसा। तो भाई विकास एक जैसा नहीं होता अभी, क्योंकि ये, अ, अनइवननेस और वेरिएशन, ये दो एक ऐसी चीज़ें हैं जो डेवलपमेंट में पाई जाती हैं। वेरिएशन भी होता है, कभी तेज हो रहा है, कभी कम हो रहा है, किसी में ज़्यादा हो रहा है, किसी में कम हो रहा है। तो ये दो चीज़ें हैं, बी एंड सी ये नहीं है, तो इसलिए जो ऑप्शन है आपका फोर हो जाएगा। अब ठीक है, आ, क्योंकि वेरिएशन तो पार्ट है, तो डी भी यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। हमें नहीं भी पता है तो एलिमिनेशन प्रोसेस से भी हम कर सकते हैं ऐसे एग्जाम, ऐसे, अ, क्वेश्चन को, क्योंकि वेरिएशन डेवलपमेंट का ही एक पार्ट है, रेट है, कभी किसी में कम है, किसी में ज़्यादा है, कभी खुद में ही वेरिएट होता रहता है, किसी एक स्टेज में, अ, ज़्यादा हुआ, कभी कम हुआ। तो इस तरीके से हमारा बी एंड सी जो है fourth option does not exist in the rate of development. Next है according to Kohlberg the moral development among children does not depend on their. अब अगर मोरल डेवलपमेंट की हम बात करें तो कोहलबर्ग पे भी मैंने एक वीडियो बनाया है, कोहलबर्ग पे मेरा एक वीडियो पड़ा है, वो आप देख सकते हैं। मैंने पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की सबको कवर किया है, वो सीटेट के नाम से वीडियोस हैं। और पेडागॉजी तो पेडागॉजी है, वो चाहे सीटेट में पढ़ें, चाहे हम बीएड में पढ़ें, चाहे हम डीएलएड में पढ़ें। अब क्वेश्चंस तो वही आएँगे, हम जब एग्ज़ाम देंगे के वी एस का दें या जो भी दें, जहाँ भी पेडागॉजी पूछी जाएगी, आना वही है, ठीक है। उसको नाम चाहे जो दे दें, हम सीटेट का दे आए हैं, हम के वी एस का दे आए हैं, हम एन वी एस का दे आए हैं, हम डी ट्रिपल एस बी का दे आए हैं, या हम यू पी का दे आए हैं, मतलब, मतलब या अपने स्टेट का कोई भी दे आए। पेडागॉजी मीन्स पेडागॉजी, सिद्धांत वही है, सारा कुछ वही है, ठीक है। अ, आपके, अ, जो, अ, अ, जो भी जितने भी जिन्होंने भी सिद्धांत दिए हैं वो सब वही हैं, ठीक है। तो कुल मिला के कोहलबर्ग से क्वेश्चन है। कोहलबर्ग ने जैसा सबको पता है नैतिक सिद्धांत दिया है नैतिकता का, तो द मोरल डेवलपमेंट की इन्होंने बात करी। जैसे कि वाइगोत्स्की की बात करें तो सोशियो कल्चरल थियरी उन्होंने दी है, ठीक है। सोशियो कल्चरल थियरी वाइगोत्स्की ने दी, पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात करी है, कोहलबर्ग ने मोरल डेवलपमेंट की बात करी है। तो यहाँ पे पूछ रहे हैं according to Kohlberg the moral development among children does not depend on. Moral development किस चीज़ पे डिपेंड नहीं करता है? अब अपब्रिंगिंग पे भी करता है, लेवल ऑफ इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट में भी करता है, लर्निंग एक्सपीरियंस में भी करता है। तो फ्यूचर एस्पिरेशन से कोई मतलब नहीं होता है। मैंने एक्सप्लेन किया है, मेरा वीडियो देख सकते हैं, सीटेट के नाम से पढ़ा होगा कोहलबर्ग का। तो फ्यूचर एस्पिरेशंस की बात नहीं होती है कोहलबर्ग के मोरल डेवलपमेंट में, ठीक है।
Adolescent develop a sense of identity if they, जो वयस्क किशोरावस्था की बात करी गई है, जो एडोलेसेंट होते हैं develops a sense of identity if they, वो सेंस ऑफ आइडेंटिटी कब डेवलप होती है? If they resolve the crisis. तो ऑप्शन यहाँ पे टू हो जाएगा, resolve the crisis related to previous stage. जब उनको पिछली अवस्था की प्रॉब्लम्स जो क्राइसिस हैं उनसे जब एक्सपीरियंस मिल जाता है, उनको रिजॉल्व कर लेते हैं, उनको सॉल्व आउट कर लेते हैं, तब वो अपने आप को आइडेंटिटी उनको माना जाता है कि हाँ ये सही है, ठीक है। फिर अब जैसे इसमें minimise their day dreaming tendency ये भी नहीं होगा, चैनलाइज देयर एनर्जी ये भी नहीं होगा, या able to think something concrete level भी नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट है the changes which occur at adolescence are controlled by. किशोरावस्था में जो चेंजेस होते हैं वो किसके द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं? तो यहाँ पे ऑब्वियस सिंपल सा क्वेश्चन था, हार्मोन्स, कि किशोरावस्था में ही हमारे हार्मोन्स निकलते हैं, लड़के होते हैं उनके दाढ़ी मूछ बाल जो है आ जाते हैं, लड़कियों में भी बहुत सारे चेंजेस देखे जाते हैं। ये सब कब आते हैं? एडोलेसेंस की एक स्टेज होती है उसी में होते हैं, ये हार्मोन्स ही इनके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट है आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैंने बताया था सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन ज़रूर आएंगे। आप चाहें टेस्ट सीरीज करिए लोगों की, चाहे आप उनके कोर्स लीजिए, बिल्कुल कुछ भी काम नहीं आने वाला है आपका जब तक आप खुद का दिमाग आप उस तरीके से नहीं लगाएंगे। यहाँ पे है the teacher has divided his class into the groups for working on some projects. The teacher has divided, मतलब यहाँ पे कह रहा है टीचर ने एक अपनी क्लास को डिवाइड कर दिया ग्रुप्स में। कोई एक प्रोजेक्ट है, उनको प्रोजेक्ट दिया, उस पर अपनी क्लास को डिवाइड कर दिया कुछ ग्रुप्स में, ठीक। The groups are heterogeneous with respect to intelligence, मतलब जो ग्रुप्स है वो भी काफ़ी, मतलब इंटेलिजेंस की अगर बात करें तो हेट्रोजीनियस है। It is observed that one student of a group does not question anything but rest of the group members keep questioning the teacher. तो टीचर ये ऑब्जर्व करता है कि उस ग्रुप में क्या है कि एक बच्चा है, एक छात्र है जो क्वेश्चन नहीं पूछता है, लेकिन जो rest of the group members, जो अन्य जो ग्रुप मेंबर्स हैं वो जो है इंटरेक्शन करते हैं, क्वेश्चंस पूछते हैं। The teacher ask the student that why does not he ask any question like his peers. तो भाई टीचर को गुस्सा आती है या कह सकते हो उसको थोड़ा अजीब लगता है, तो वो कहता है उससे कि बेटा तुम अन्य अपने साथियों की तरीके से क्वेश्चन क्यों नहीं पूछते हो, जैसे अन्य लोग पूछते हैं, अन्य लोग इंटरेक्शन करते हैं, तो तुम क्यों नहीं करते हो। The teacher insist that student that since he is a group member he should ask question like his peers. तो टीचर उस छात्र से कहता है, उस पर जोर देकर कहता है कि तुम्हें, तुम जो है इस ग्रुप के मेंबर हो तो तुम्हें भी अपने अन्य साथियों के तरीके से क्वेश्चंस पूछने चाहिए। तो ये एक सिचुएशन दी गई है, मतलब एक ये सिचुएशन आपके सामने दे दी गई, ऐसी सिचुएशन है। तो इसके पीछे पर्पज, उन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा है, पर्पज क्या है उनका, the interaction of the teacher with that student, मतलब उस स्टूडेंट को जिसको उन्होंने इंटरेक्शन किया है, जिसे ये सारी बातें कही हैं, shows that the teacher is expecting from the student. तो वो क्या ये चीज़ शो करती है कि टीचर क्या एक्सपेक्ट करता है उस स्टूडेंट से। जब उसने कहा कि भाई तुम क्यों नहीं जवाब देते हो, बाकी अन्य साथी तुम्हारे मतलब, अ, सॉरी पूछते रहते हैं, क्वेश्चन पूछते रहते हैं, तुम बिल्कुल शांत रहते हो क्यों? तो वो क्यों ऐसा कहता है, इसके पीछे क्या पर्पज़ है, क्या एक्सपेक्ट कर रहा है। तो पहला है the student should show his individuality, क्योंकि उसने कहा he should ask question like his peers, अपने पीयर्स के, अपने साथियों के समान ही उसको क्वेश्चन पूछने चाहिए। तो इंडिविजुअलिटी की बात ही खत्म हो गई, तो ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। The student should know that, so should know what is the status of the project given to the group, ये तो इररिलेवेंट है टॉपिक से। The student should show obedience, बिल्कुल नहीं होगा ऑप्शन, ओबीडियंस की कोई ऐसी बात नहीं है। He should adhere to group conformity, यही वो करना चाहता है कि उसको अपने ग्रुप कन्फर्मिटी मतलब ग्रुप के समान ही उसको भी, अ, पूछना चाहिए, उसके समान ही रहना चाहिए। कन्फर्मिटी में ग्रुप के जैसा ही उसको होना चाहिए, उसी के, उसी के समरूपता। कन्फर्मिटी और लाइक ये सेम वर्ड हैं, तो इस वजह से यहाँ पे ऑप्शन 4 जो है बिल्कुल करेक्ट है। Children learn role expectation for adults as well as themselves through. Children जो है, जो रोल की बात अगर करते हैं, रोल एक्सपेक्टेशन, जो रोल भूमिका, जो भूमिका जो उनकी होती है, जो भी वो रोल प्ले करना चाहते हैं, कहने का मतलब समाज, जो भी अपने लाइफ में क्या बनना चाहते हैं, क्या किस तरीके से अपने को प्रेजेंट करना चाहते हैं, for adults as well as themselves through, <coughs> तो वो कम्युनिटी में ही सीखते हैं। ऑप्शन 2 हो जाएगा, ठीक है, समुदाय में, कम्युनिटी में ही वो ये सब <coughs> रोल एक्सपेक्टेशन फॉर एडल्ट्स और खुद के लिए सीखते हैं। फिर से कोहलबर्ग आ गए। According to Kohlberg most adolescent are at the level of morality. Kohlberg के हिसाब से जो किशोरावस्था वाली एज होती है, मतलब जो किशोर होते हैं, most adolescent are at the, तो वो किस लेवल पे होते हैं? जैसे कि तीन इन्होंने दी हैं, इनकी तीन होती हैं, मैं बता रहा हूँ, मैंने एक वीडियो में भी समझाया है। प्री कन्वेंशनल है, कन्वेंशनल है, पोस्ट कन्वेंशनल, तीन इन्होंने स्टेजेस दी हैं। चौथी प्रीलिमिनरी कोई ऐसी इनकी स्टेज नहीं है, वो ऐसे ही ऑप्शन दे दिया गया है। तो ये कह रहे हैं कि जो एडोलेसेंट होते हैं वो किस, अ, लेवल में होते हैं मोरलिटी के, तो तीन में इन्होंने बताई, तो यहाँ पे कन्वेंशनल हो जाएगा, तो ऑप्शन 2 सही है।
और और डिटेल में समझना है तो मेरा वीडियो कोहलबर्ग वाला आप देख सकते हैं। कुछ चीज़ें मैं बता दूंगा यहाँ पे। प्री कन्वेंशनल पहली अवस्था होती है, कन्वेंशनल दूसरी अवस्था होती है, पोस्ट कन्वेंशनल में जब जब हम बहुत ही आगे चले जाते हैं, नैतिकता की जब बात करते हैं, जब विवेक की बात करते हैं, वहाँ पे होता है, ठीक है। जैसे कि आ, चलो आ, मैंने वैसे एक्सप्लेन किया है, आप लोग देख लीजिए, फिर भी मैं कुछ चीज़ें बताने जा रहा हूँ। जैसे इसमें अच्छा लड़का और अच्छी लड़की का सिद्धांत इन्होंने ही दिया है, ठीक है। और जो है आ, कि बच्चे के अंदर कैसे विकास होता है नैतिकता के आधार पर, उसको दंड और पुरस्कार की बात ये करते हैं, ठीक है। तो जो लास्ट की स्टेज पोस्ट कन्वेंशनल है, वहाँ पे क्या होता है, बच्चा फिर सीख, बच्चा क्या था वयस्क हो जाता है वो, तब वो कहता है कि यहाँ पे आ, क्या कोई हमसे कहता है या क्या सही क्या गलत वो मायने नहीं रखता है, अब उसका विवेक मायने रखता है। विवेक का मतलब अगर मान लो आ, किसी की जान बचाने के लिए झूठ भी बोलना पड़े तो वो भी झूठ बोल देना चाहिए, ऐसी बात होती है पोस्ट कन्वेंशनल में, ठीक है। और कन्वेंशनल में तो नैतिकता की ही बात होती है, वहाँ पे वो अच्छा बनने की कोशिश करता है। तो कुल मिला के आ, ये तीन स्टेजेस हैं, डिटेल में समझना है तो समझ लेना। यहाँ पे कन्वेंशनल एडोलेसेंट होते हैं वो कन्वेंशनल स्टेज में होते हैं। नेक्स्ट है, while teaching the concept of democracy to class 6 students, a social science teacher explain the concept, give example, ask question from the students and gives home assignment. The teacher is primarily focusing on. अब ये पूछा गया है तो किस चीज़ पे टीचर फोकस कर रहे हैं, तो जैसे है कि while teaching the concept of democracy, democracy मान लो पढ़ा रहा है टीचर सिक्स क्लास के स्टूडेंट को, एक सोशल साइंस की टीचर है वो डेमोक्रेसी पढ़ा रही हैं मान लो, तो वो कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करती हैं, एग्जाम्पल्स देती हैं, कुछ क्वेश्चन पूछती हैं और होमवर्क दे देती हैं। तो ये कौन सी थिंकिंग पे डेवलपमेंट कह सकते हो फोकस किया जा रहा है। तो इस तरीके से अगर आप करोगे तो वो कंक्रीट थिंकिंग ही होगी, ठीक है। फर्स्ट मतलब एक ओवरऑल आइडिया लेना, कंक्रीट थिंकिंग मतलब एक चीज़ को समझना। न तो यहाँ पे एसोसिएटिव थिंकिंग है। एसोसिएटिव थिंकिंग कब होती है? जब हम किसी से एसोसिएट करके उनको रियल लाइफ सिचुएशन दे करके समझाते हैं। रिफ्लेक्टिव में उनके विचारों को हम रिफ्लेक्ट करने की रिफ्लेक्शन देते हैं। अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग क्या हो जाती है? जब हम <coughs> उनसे कोई ऐसा क्वेश्चन पूछ देते हैं कि सोचो कि तुम्हें ऐसा करना हो या तुम हो, तो वो अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग हो जाती है। तो ऐसा कुछ वो कर नहीं रहे हैं या रही हैं, सीधा सीधा चैप्टर को क्या कर रही हैं, एक्सप्लेन कर रही हैं कॉन्सेप्ट को, और एग्जाम्पल उससे दे रही हैं और उनसे क्वेश्चन पूछ रही हैं, होम असाइनमेंट, तो ये कंक्रीट थिंकिंग होती है, ठीक है। और ये ओल्ड मेथड होता है पढ़ाने का, रटने वाला कह सकते हो, क्योंकि आजकल जो हमारी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है उसमें इसको बिल्कुल भी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती है। तो ये दस क्वेश्चंस थे आपके जो Understanding the Learner से थे। बस अभी आप लोग इसको देखिए, तब तक मैं और भी दूसरा पार्ट बना रहा हूँ, तो उस दूसरे पार्ट को भी मैं अभी अपलोड कर दूंगा, फिर तीसरा भी मैं आज ही बना दूंगा, उसको मैं अपलोड कर दूंगा। तीनों आप देख लीजिएगा। और बाकी अच्छे से अगर पेडागॉजी समझना है तो मेरे वीडियो एक बार देख लीजिएगा ढंग से, तो ये है कि आपका अच्छा कर सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।